हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं अरविंद आप सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड से आगे वाला जो टॉपिक है, यानी कि intensity of electric field. इससे पहले वाली क्लास में हम लोगों ने देखा था इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में, वैद्युत क्षेत्र के बारे में देखा था। आज हम लोग पढ़ेंगे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में। ठीक है, किसके बारे में पढ़ेंगे? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में पढ़ेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि intensity of, intensity of electric field, intensity of electric field के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए तो डिस्कस करते हैं। चलिए नेक्स्ट पेज लेते हैं, चेंज करते हैं इसको। क्लियर है? चलिए तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे जी, तो यहाँ पर सबसे पहले इसकी डेफिनेशन, डेफिनेशन को देखेंगे। तो यहाँ पर क्या इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, तो यहाँ पर होगा वैद्युत क्षेत्र में, चलिए वैद्युत क्षेत्र में, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर रखे, किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश, किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश, ठीक है, परीक्षण आवेश पर लगने वाले, परीक्षण आवेश पर लगने वाले, परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल, परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल तथा परीक्षण आवेश के मान की, तथा परीक्षण आवेश के मान की, तथा परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति को, परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। ठीक है, चलिए तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर आपको समझने का प्रयास करना है, बहुत आसान डेफिनेशन हो जाएगी दोस्तों। चलिए देखिए यहाँ पर कह रहा है कि वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश, यहाँ पर आपको ध्यान देना है, परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल तथा परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति को क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। यानी कि आपको क्या समझना है कि वैद्युत क्षेत्र में कोई आवेश आपका रखा है और वैद्युत क्षेत्र के कारण उस पर जो बल लग रहा है, तो उस बल और आवेश का जो मान है, इन दोनों को जो अनुपात होगा, यानी कि निष्पत्ति, इन दोनों का जो रेशियो होगा वही क्या कहलाएगा, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। यानी कि इसको हम समझते हैं नेक्स्ट पेज पे। ठीक है, आगे हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। चलिए आगे देखते हैं।
चलिए, तो यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि मान लो वैद्युत क्षेत्र में कोई आवेश, परीक्षण आवेश आपका क्यू नॉट रखा हुआ है, ठीक है, और इस पर जो लगने वाला बल है, इस पर जो लगने वाला बल है वो क्या है, एफ है। तो यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा के हिसाब से क्या फॉर्मूला बनेगा, यानी कि आवेश आपका क्या है, क्यू नॉट, और उस पर लगने वाला जो बल है वो क्या है, एफ। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, तो ये हो जाएगी ई बराबर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, ई बराबर F upon Q naught. Clear है। यहाँ पर परिभाषा क्या बोला कि किसी वैद्युत क्षेत्र में रखे आवेश पर लगने वाले बल तथा उस आवेश के मान के अनुपात को, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ना, अनुपात मतलब इनका रेशियो, ठीक है, निष्पत्ति जो शब्द है इसका मतलब क्या होता है, अनुपात। तो बल का अनुपात और आवेश का जो अनुपात होता है वो क्या कहलाता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। अब यहाँ पर आपको समझना है कि जो बल है वो क्या है, सदिश राशि है। बल क्या है दोस्तों, सदिश राशि है, और आवेश आपका कैसा है, अदिश राशि है। तो यहाँ पर आपकी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहाँ पर सदिश राशि होगी, ठीक है, इसके ऊपर वेक्टर लगेगा। और बल आपका क्या है, बल भी आपका क्या है, सदिश राशि राशि है, इसके ऊपर भी वेक्टर लगेगा। तो यहाँ पर आपको समझ के चलना है कि जो आवेश है वो अदिश राशि है, बल जो है सदिश राशि है, लेकिन वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, सदिश राशि है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब आगे देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट स्लाइड लेते हैं। चलिए जी, तो अगर यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होगी उसकी दिशा क्या होगी, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है, अगर वैद्युत क्षेत्र में जो आपका आवेश रखा है अगर वो पॉजिटिव है, अगर वो पॉजिटिव है तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता मतलब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा वही होगी जो उस पर लगने वाले बल की दिशा होगी। लेकिन अगर आपका आवेश अगर माइनस है तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की जो दिशा होगी वो लगने वाले बल F के क्या होगी, लगने वाले F के अपोजिट होगी, यानी कि विपरीत होगी, यानी कि क्या होगी दोस्तों, विपरीत होगी। इस बात को आपको समझना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आगे मैं बात करता हूँ, अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होगा और उसकी बीमा क्या होगी। तो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला आपका है E equal F upon E equal क्या है, E equal F upon Q naught, यानी कि बल का मात्रक क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका एफ है तो बल का मात्रक क्या हो जाएगा, बल का मात्रक यहाँ पर हो जाएगा न्यूटन, तो बल का मात्रक हो जाएगा न्यूटन, और आवेश का मात्रक क्या हो जाएगा, कूलाम, यानी कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा न्यूटन प्रति कूलाम, क्या हो जाएगा, न्यूटन प्रति कूलाम। और अगर मैं बात करता हूँ इसके बीमीय सूत्र की, तो इसकी बीमा क्या हो जाएगी, तो यहाँ पर समझना आपको, देखिए यहाँ पर E equal F upon Q naught है, तो अब आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है कि जो एफ है बल, तो बल की जो बीमा होती है वो क्या होती है, M L T minus two होती है, अपॉन में यहाँ पर आवेश, तो आवेश की बीमा क्या हो जाएगी, आवेश की बीमा होती है ए टी, क्या होती है? ए टी। कैसे होती है ए टी, इस बात को आप समझिए। ए टी कैसे होती है, क्योंकि फॉर्मूला पढ़ रखा है आपने Q बराबर आई टी, तो आई का होता है ए और टी का होता है टी, तो इसलिए Q की जो बीमा होती है क्या होती है, ए टी होती है। क्लियर है। अब यहाँ पर इसको हम ऊपर लेके जाएंगे दोस्तों, जब इसको ऊपर लेके जाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका M L T minus two, ये तो ऊपर वाला लिखा रहेगा। अब इसको जब हम ऊपर लेके जाएंगे ए टी को, तो A minus one T minus one हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अब ये दोनों जब साथ में होंगे तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर अब ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ये m आपका लिखा ही जाएगा, तो हो जाएगा आपका m, L यहाँ है कहीं नहीं है, केवल L है तो L लिख दिया मैंने। T यहाँ पर माइनस टू है, T यहाँ पर क्या है माइनस वन है, तो क्या हो जाएगा T माइनस टू और T माइनस वन क्या हो जाएगा, T माइनस थ्री हो जाएगा। क्लियर है। और आगे क्या हो जाएगा आपका A माइनस वन हो जाएगा। क्लियर है। तो इस तरीके से आपने देखा कि जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसका बीमीय सूत्र क्या होगा और उसका मात्रक क्या होगा। ठीक है, तो आई होप दोस्तों आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी। कोई डाउट रह गया हो तो आप लोग comment करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you, bye bye.